हेलो दोस्तों फिर से स्वागता है आपका डीकेटाइस फिटिंग में दोस्तों आप यूट्यूब के नहे चैनलिंग पर हम आज मार्बल क्या रेट में लगता है एक बेडरूम में आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे मार्बल क्या रेर से आया है और कितने इसकी मजबूरी होती है आप भी इसके अंदादा लेके आप के गर में लगवा सकते हो मार्बल इसलिए आज ये सब इस वीडियो के माधिम शेमा आपको बताएंगे आप देख सकते हो इस वीडियो को पूरा देखना थोड़ा बड़ा वीडियो होगा इसलिए आपको किस तरीके से लगाना था ये मार्बल ये भी इसके बारे में बताएंगे और हमारे चैनल पर नए हो तो आप सद्धस्यता जरूर लें ताकि हमारा वीडियो आपको जल्दी मिल सके हम टाइल के बारे में पूरी जानकारी देते हैं और मार्बल हम इसमें 30 रुपे वाला मार्बल लगाएंगे तो 9,000 रुपे के लगबग आपको मार्बल पड़ेगा उसके बाद सेमेंट रेती मिलागे आपका लगबग 11-12,000 रुपे तक 11-15,000 रुपे बीच में पूरा पड़ेगा तो आप इसकी मजदूरी 300 फूट की जोड सकते हो 300 रुपे पूट चलती है कटिंग और फिटिंग इसलिए आप 9,000 रुपे की मजदूरी होती है और उसके बाद गसाई होती है तो गसाई उसमें 5,000 रुपे तक की गसाई हो जाती है इसलिए आपको अंदा जाओ गया तैसे रोम में आप कितना तक का खर्चा हो नए हो तो सब लाइक और शेयर जरूर करना यह थोड़ा वीडियो बड़ा होगा इसके बारे में हम जानकारी पूरी देंगे इसलिए आप पूरा वीडियो जरूर देखें आपको मार्बल लगाने का कैस तरीके से लगाते हैं पहले इस रोम की हो लेवल लेते हैं लेवल पूरा पट्टी से लेवल करना पड़ता है इसके बाद आप आप एक कारिकरजी को देख सकते हो लेवल कर रहे हैं वीडियो थोड़ा बड़ा होने वाल है इसलिए आप देखें अभी हमारा यह रोम लेवल होके तयार हो गया है अब इसमें मार्बल लगाने का कारिये कर रहे हैं अब यह मार्बल लाके रख रहे हैं इसको दोनु चारु तरफ इसके पट्टी आएगी बलेक दो इंच की इ अठाव अच्छा आएगा तो देख लो मार्बल तीस रुगे स्कार फिट का है तो आपके भी मकान में आप लगवा हो तो खर्चा निकाल सकते हैं इतने का होता है इसी साब से अच्छा आप अच्छा आप अच्छा इसे साइज बनाना पड़ता है फत्रों की इसमें वह पिक्स रहता है इसलिए और चारु तरुप दो-दो फिट की जगह छोड़के हैं हमने इसको सेट किया हुआ है कर दो हुआ पर Haliskeبل ज्रूंक के साब से बनाते हैं मेर पितने साइज गणे विच्छ आप से कमें सिसी सायज और 5 25 इसे त 40 बनाया यदि यह है यसा में ऐ adesso यह तो आहता है थो देख सकता है अरूत ऑबाकर के हलाने पत्रों को रखना पड़ता है बाद में मसिन चलाना पड़ता है इसमें वह इसमें कुद्रत्ती वह डीजाइन आती है वह भी आपको मिल जाएगी दोस्तों वीडियो पूरा देखें बड़ा उनिवाला इसलिए आपको पता चल जाएगा इसके एसाब से किस परकार से मार्वल लगाया जाता है हम इसमें पूरा वीडिये दिखाये हैं पूरे रूम का कि यह हमने अब सब इसमें पीच लाके जितना हमने बीच में काटे दे चारो तरफ इसके बले पटी आएगी तुमने रख दिया है और अब इसको लगाना चालू करते हैं इसमें एक बार मसिन चलाएंगे सब में इसके बाद कारिए जिन धीर धीर लगा रहें फट्र मोध देखते हैं इस चाहिए थोड़ा वाइट ज्यादा मार्वल है इसलिए प्रिश्मिट भी यूज़ कि ई इससे में ज़्यादा वाइट मार्बल तो पूरा वाइट सिम्ट यूज करना आप और थोड़ा वाइट हो तो आप बलेक शिम्ट का डूगा डाल के इसके उपर वाइट सिम्ट डाल देना तो आपका बलेक मारबल मार्बल दिखाई नहीं देगा वाइट मार्बल में क्या बलेक सीमेंट उपर आजाती है अमोग टाइम इसलिए कि आप देख सकते हो इस परकार से आप मार्बल घर में लगवाएं बलेक सीमन नीचे डाल के और इसके उपर वाइट डूगा डालना चाहिए इसलिए इसमें शिकायत कभी आएगी नहीं वाइट मार्बल है इसलिए इसमें जोएंट में वाइट शिमिट लगाना चाहिए आप देख सकते हो इस परकार से एक एक पत्तर खिटिंग होते हैं कि दोस्तों वीडियो गुजरूर पूरा देखें क्योंकि इसमें बड़ा होने वाला है आपको पता चल जाएगा किस प्रकार से मार्बल लगाना चाहिए लगाते हैं और एवरेज का पता चली गया आपको एक रोम में लगबक कितना खर्चा होता है आप इसलिए आप देख सकते हो लगबक एक रोम में 300 फित का तो 30,000 रुपे कि लगबक खर्चा होगा आपका वायट से मिला विसलिए आप और आपके मकान में रूम अगर आपका चोटा तो आप लगवा सकते हैं पूरे मकान में लगवा सकते हैं आपका खर्चा ज्यादा आपका बजट है तो आप पूरा लगवा सकते हैं तो दम वाइट मार्बल 30 से 35 रुपे के बीच मिल ली जाता है बजार में अब हमने इसमें बलेक पटी जो बोल्ड है दो इंच की डाल रहे हैं इसके चारो तरफ बलेक पटी और साधा पटी है राजस्तान बलेक की इसमें अलग-अलग पटी डाल सकते हैं डिजैन वाली वी वह बजार मिल जाती है आपको हमने बजट के एसाब से पटी मंगवाई है ओर बलेक पटी लगाने से गिसाई होनी के बाद अच्छा दिखेगा है और हम इसमें गिसाई के बाद भी आपका वीडियो जरूर दिखाएंगे किस परकार से मार्बल लगा है फिनक फिर से वाईक वाइट मार्बल यही रमवला इसमें लगा है आप देख सकते हो इस प्रकार से पूरा लग चुका है और हमारे वीडियो को लाइक और शेल जरूर करना आप देख सकते हो हमारे सद्धेश्यता जरूर लेना